हाँ जी डियर, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं जबरदस्त होंगे, नहीं हो तो हो जाओ, क्योंकि आज जो हमारा चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है वो है आपका goodwill need and valuation. Chapter के नाम से आपको पता लग रहा होगा, चैप्टर के अंदर दो टर्म्स हैं, नीड एंड वैल्यूएशन। अब नीड का मतलब क्या है कि इसकी क्यों नीड पड़ती है partnership के अंदर, और वैल्यूएशन का मतलब होता है इसकी कैलकुलेशन कि goodwill निकाली कैसे जाए। तो दोनों ही चीजें सीखने से पहले आपको पता होना चाहिए goodwill का मीनिंग क्या होता है। मुझे पता है सोशल मीडिया पे आपने ऑलरेडी बहुत सारी कुछ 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 वीडियोस देख ली होंगी कि goodwill का मतलब क्या होता है, उसके मेथड क्या होते हैं, फलाना ढिमका एबीसीडी एक्स वाई जेड। लेकिन मैं आपको बता दूं, जो आने वाले तीन चार सेशंस होंगे goodwill के, जिसमें चैप्टर खत्म हो जाएगा, उन सारे सेशंस के अंदर आप goodwill का अलग मीनिंग निकालोगे। हो सर ये क्या बोल दिया आपने? बिल्कुल सही बोला मैंने, मतलब अलग तरीके से आप goodwill को डिफाइन कर पाओगे, इतनी मेरी गारंटी है। और पहले ही सेशन से आपको आइडिया लग जाएगा कि आप क्या सीखने वाले हो। ठीक है, तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। goodwill का मतलब क्या होता है? एक क्वेश्चन मेरा आपसे, तभी आपको goodwill का मतलब समझ में आएगा। मुझे बताओ, क्या आपने टुनटुन टुनटुन इंडस्ट्रीज का नाम सुना है? टुनटुन इंडस्ट्रीज का नाम? हो सर ये कौन सी कंपनी है? अरे होगी कोई, नहीं सुना ना, मैंने भी नहीं सुना। हाँ सर आपने नाम कैसे लिया? मुझे क्या पता, जब मैंने नाम ही नहीं सुना तो नाम ऐसे ले दिया मैंने उल्टा सीधा कुछ भी। अब मुझे ये बताओ, क्या आपने रिलायंस इंडस्ट्रीज का नाम सुना है? रिलायंस इंडस्ट्रीज, हाँ सर हमने नाम सुना है, बिल्कुल नाम सुना है। अच्छा चलो वो छोड़ो, क्या आपने क्या आपने पप्पन एंटरप्राइजेस का नाम सुना है? पप्पन, पप्पन एंटरप्राइजेस, सर ये तो नहीं सुना हमने। अच्छा क्या आपने अडानी एंटरप्राइजेस का नाम सुना? अडानी, अडानी एंटरप्राइजेस, हाँ सर ये तो हमने सुना है। तो डियर कहने का मतलब यह है, एक ऐसा बिजनेस, एक ऐसा बिजनेस, एक ऐसी कंपनी या एक ऐसी फर्म या एक ऐसा बिजनेस कोई भी, चाहे सोल प्रोप्राइटरशिप हो, चाहे partnership हो, चाहे वो कंपनी हो, अगर मार्केट में वो पुराना बिजनेस है, ओल्ड कस्टमर्स उसके पास आ रहे हैं और उसका बिजनेस एक्सपैंड हो रहा है, इसका मतलब यह है कि वो मार्केट में अपनी रेपुटेशन बनाने में कायम रहा है और उसी रेपुटेशन को goodwill कहते हैं। goodwill का सिंपल सा मीनिंग होता है, जो बिजनेस को एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमा के दे वो आपकी goodwill है। बहुत लोग बिजनेस goodwill को सिर्फ रेपुटेशन मानते हैं, नहीं, सिर्फ goodwill रेपुटेशन ही नहीं होती, goodwill रेपुटेशन के अलावा आपको एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स कमा के देती है। आप खुद सोचो, जो बिजनेस छोटे से स्टार्ट हुआ था और उसने अपनी सर्विसेज को इतने बेहतर तरीके से मार्केट में पहुंचाया कि उसका बिजनेस एक्सपेंड होने लगा। क्यों होने लगा? क्योंकि बाकी पुराने कस्टमर्स उसके पास बार बार आने लगे।
जब कस्टमर्स, ओल्ड कस्टमर्स एक ही बिजनेस के पास बार बार जाएं तो इसका मतलब यह है कि वो बिजनेस मार्केट में अपनी रेपुटेशन बना चुका है और उसी रेपुटेशन को goodwill कहते हैं। और जब बार बार कस्टमर आएगा तो बार बार प्रॉफिट भी कमा के देगा। लेकिन जहां बार बार कस्टमर नहीं जा रहा, भाई साहब वो बिजनेस खतरे में है, उसकी goodwill नहीं है मार्केट में। तो goodwill का मतलब होता है extra earning capacity of the business. अब एक काम करेंगे, मेरे साथ मीनिंग लिखेंगे, उसके बाद एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं आपको goodwill का मतलब समझाने के लिए और उसकी रिकॉर्डिंग कैसे होती है वो बताने के लिए, ठीक है। तो लिखो मेरे साथ, हेडिंग डाल लो मीनिंग, हेडिंग डाल लो मेरे साथ meaning, meaning of goodwill. Meaning of goodwill में लिखो goodwill, goodwill is, goodwill is nothing. Sir goodwill कुछ नहीं होती, नहीं, goodwill is nothing but, but the extra earning, extra earning, earning capacity, capacity of any business. Goodwill कुछ नहीं होती, सिर्फ एक एक्स्ट्रा अर्निंग कैपेसिटी के किसी भी बिजनेस के लिए। तो ये मतलब होता है आपकी goodwill का। क्या सर हमने पूरा मतलब सीख लिया है goodwill का? नहीं डियर, अभी तो स्टार्ट हुआ है, अभी देखना आगे जाके goodwill का मतलब क्या होता है, ठीक है। बहुत सारे मीनिंग निकल के आएंगे। अब आते हैं अपने अगले टॉपिक पे। goodwill कितने टाइप्स की होती है? Types of goodwill, types of goodwill. देखो goodwill जो होती है बेसिकली दो टाइप्स की होती है। उसमें जो पहली टाइप होती है, पहली टाइप होती है self generated goodwill. Self generated goodwill मतलब पहली goodwill जो होती है ये खुद की बनाई हुई goodwill होती है। जब कोई बिजनेस मेहनत करके अपने कस्टमर्स को बार बार अच्छी सर्विसेज देके मार्केट में अपनी रेपुटेशन, अपनी goodwill बनाता है, उसको बोलते हैं self generated goodwill. Self generated goodwill की एक खास बात यह होती है, क्या होती है अभी बताऊंगा थोड़ी देर में। पहले लिखो दूसरा आइटम, दूसरे टाइप की goodwill. दूसरे टाइप की goodwill होती है आपकी परचेज्ड goodwill या फिर एक्वायर्ड goodwill. Acquired goodwill. Sir ये परचेज्ड goodwill क्या होती है? डियर परचेज्ड goodwill का मतलब होता है कि आपने ऑलरेडी किसी का चलता हुआ बिजनेस खरीद लिया और उसके साथ उसकी goodwill भी खरीद ली। सर क्या goodwill को खरीदा जा सकता है? बिल्कुल खरीदा जा सकता है। It can be purchased, it can be bought, it can be acquired. इसका मतलब अगर किसी और बिजनेस के पास goodwill है, मार्केट में बना रखी है उसने, तो आप उसका बिजनेस goodwill के पैसे के समेत खरीद सकते हो, यानी कि आपको goodwill की भी पेमेंट करनी पड़ेगी। तो दोस्त goodwill का मतलब क्या होता है? एक extra earning capacity of any business. इसीलिए इसको एक इंटेंजिबल एसेट भी बोला जाता है, क्योंकि आप इसकी पेमेंट कर सकते हो। तो यहां पे डियर जो सेल्फ जनरेटेड goodwill होती है, इसको बिजनेस में रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता। Not recorded in the business, not recorded in the business.
भाई आप अपनी वैल्यू कैसे लगाओगे? आप खुद एक बिजनेस चला रहे हो और 10 साल तक आपने बिजनेस किया, मार्केट में बहुत अच्छी रेपुटेशन हो गई, उसको आप कैसे रिकॉर्ड करोगे? नहीं कर सकते, पॉसिबल नहीं है उसको कैलकुलेट करना, ठीक है। और यहां पे जो परचेज्ड goodwill होती है और एक्वायर्ड goodwill होती है, इसको बिजनेस में रिकॉर्ड किया जाता है, recorded in the books of accounts, recorded in the books of accounts. Sir इसको क्यों रिकॉर्ड किया जाता है? बस 2 मिनट का टाइम और दो, इसको क्यों रिकॉर्ड किया जा रहा है वो भी, भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और इसको रिकॉर्ड कैसे किया जाता है? It is treated as an intangible asset, as an intangible, intangible asset. इसको एक इनटेंजिबल एसेट के तौर पे रिकॉर्ड किया जाता है। अब क्योंकि आपने इसको इनटेंजिबल एसेट के तौर पर रिकॉर्ड कर लिया है तो इसके ऊपर अमोर्टाइजेशन भी लगेगा। सर अमोर्टाइजेशन क्या होता है? देखो फिक्स्ड एसेट्स जो होती है आपकी, fixed asset non current asset होती है ना, जैसे टेबल है, ठीक है, या फिर फर्नीचर हो गया, तो उसके ऊपर आप डेप्रिसिएशन लगाते हो जो आपकी टेंजिबल एसेट होती है। लेकिन जो इनटेंजिबल एसेट्स होती हैं उनके ऊपर अमोर्टाइजेशन लगता है। तो यहां पे जो इनटेंजिबल एसेट होगी वो अमोर्टाइज होगी, it is amortised, it is amortise, दोबारा लिख देता हूं, it is amortised, amortised over time, it is amortised over time. अब एक काम करेंगे, मैं साइड हो जाता हूं, आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है या फिर इसको लिख लेना है वीडियो पॉज करके, फिर हम चलते हैं आपका आगे, ठीक है। Please note it down. All right dear, I hope आपने इसको लिख लिया है। अब एक काम करते हैं, मेरे साथ एक छोटा सा नोट लिखो। मैंने आपको बताया था कि इसको बिजनेस में रिकॉर्ड किया जाता है जो आपकी एक्वायर्ड goodwill होती है। तो यहां पे इसको रिकॉर्ड क्यों किया जा रहा है वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहां पे लिखो मेरे साथ एक नोट, यहां आप लिखेंगे मेरे साथ एक नोट। नोट में लिखो as per accounting standard 26, AS 26 का मतलब है accounting standard 26, intangible assets, intangible assets. इसको थोड़ा सा नीचे कर देते हैं। नोट में लिखो note as per AS 26, as per AS 26 intangible assets. आप जानते हो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं ना, वो आपके हर एक आइटम ट्रीटमेंट को लेके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड डेवलप किया गया है, ठीक है। As per AS 26 intangible assets, जिसमें इसका ट्रीटमेंट बताया गया है। Goodwill, goodwill can be recorded, Goodwill can be recorded in the books of accounts. वो कह रहा है goodwill को आप तभी रिकॉर्ड कर सकते हो जब only when, only when money consideration, money consideration is paid, is paid for it. Goodwill को आप बिजनेस में तभी रिकॉर्ड कर पाओगे जब इसके बाद, जिसके बदले आपने पैसे दिए होंगे तब। तो यहां पे आपने पूरा बिजनेस खरीदा है और उसको पैसे दिए हैं, तो जो अमाउंट आपने उसको पे किया उसके बदले आपने goodwill ले ली है। तो goodwill क्योंकि आपने खरीदी है, पैसा पेमेंट करी है, तो वो बिजनेस में रिकॉर्ड हो जाएगी। ये वाले रिकॉर्ड नहीं होगी, ये आपने खुद से बनाई है मेहनत करके। तो सर ये क्यों नहीं रिकॉर्ड होती है, कि होनी चाहिए ना बेटा। एएस कह रहा है, मैं थोड़ी कह रहा हूँ, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ठीक बापू। हाँ, तो यहां पे लिखो मेरे साथ नोट एएस वाला। उसके बाद एक वो मुझे आपको ना मिठाई की दुकान पे लेके चलना है, मिठाई खिलाऊंगा आज मैं आपको। सर पक्का मिठाई खिलाओगे? हाँ खिलाऊंगा, पहले लिख लो उसको। हाँ लिखो, वीडियो पॉज करो, लिखो, फिर हम चलते हैं मिठाई की दुकान पे, ठीक है। हाँ सर, हाँ लिख रहे हैं, वीडियो पॉज करके लिख रहे हैं। ऑल राइट डियर, लिख लिया आपने? सर इतनी जल्दी कैसे लिख लिया? अरे लल्लू लाल, वीडियो पॉज करके लिखना होता है, जानते हो आप। हाँ ठीक है, लिख लिया होगा आपने। तो अब हम चलते हैं आपकी मिठाई की दुकान पे, ठीक है। मिठाई की दुकान पे, बात को समझना, मिठाई की दुकान पे ये है आपकी छोटी सी मिठाई की दुकान, आपकी अग्रवाल स्वीट्स, ठीक है। ये आपकी छोटी सी दुकान है आपकी अग्रवाल स्वीट्स। अब अग्रवाल स्वीट्स, आपने नाम सुना अग्रवाल स्वीट्स का? अच्छा इसका नहीं सुना तो इसका तो सुना होगा, कहां गया वो, ये बीकानेर वाला, ये सुना आपने? हाँ सर ये तुमने सुन रखा बीकानेर वाला, वो हमने हल्दीराम भी सुना है, बीकानो भी सुना है, हाँ बिल्कुल सुने होंगे। लेकिन मुझे ये बताओ अग्रवाल स्वीट सुना है कि नहीं सुना? नहीं सुना ना सर? सुना है, हमारे गली में ही है, बगल में। जिस जिसकी गली में है कृपया मुझे कमेंट करके बता दें, ठीक है, या व्हाट्सएप पे मैसेज डाल देना कि सर हाँ मेरे गली में है अग्रवाल स्वीट या सामने ही है। देखो अग्रवाल स्वीट ऐसी स्वीट्स है, शॉप है, मतलब नाम तो अग्रवाल स्वीट ओरिजिनल वाले तो बहुत कम जगह है, बट मुझे ओरिजिनल पता भी नहीं है कहाँ पे है। इस नाम से आपको ऑलमोस्ट हर जगह दुकान मिल जाएगी, स्पेशली यूपी और दिल्ली में। मान लेते हैं आप अग्रवाल स्वीट्स की दुकान खरीदने चले गए, मतलब छोटा सा एग्जांपल है, मुझे आपको समझाना है कि goodwill रिकॉर्ड कैसे होती है आपके बिजनेस के अंदर, ठीक है। आप मान लो अग्रवाल स्वीट्स की दुकान को खरीदने चले गए, ठीक है, खरीदने चले गए, तो मान लेते हैं अग्रवाल स्वीट्स के पास जो एसेट्स हैं, ठीक है, आप इसकी दुकान को खरीदने गए, इसके पास एक करोड़ रुपए की एसेट्स हैं, ठीक है, एक करोड़ रुपए की इसके पास एसेट्स है, या मान लो पचास लाख ले लेते हैं, फिफ्टी लैक्स।
फिफ्टी लाख रुपीस की आपके अग्रवाल स्वीट के पास एसेट्स हैं, ठीक है। और इसके पास जो लायबिलिटीज है, लायबिलिटीज वो मान लेते हैं आपकी दस लाख रुपए की है, दस लाख रुपए की, टेन लैक्स। अब यहां पे इसके पास जो नेट एसेट्स आ रही हैं, सर ये नेट एसेट्स क्या होता है? Dear value of the business, value of the business. अरे अब बात को समझो ना, इसके पास लायबिलिटी दस लाख की है, एसेट्स आपकी पचास लाख की है, तो जो वैल्यू आपको बिजनेस की मिलेगी, क्योंकि अगर आप दुकान ले भी लो पचास लाख में तो दस लाख तो आपको वैसे ही चुकाने पड़ेंगे, तो आपको जो वैल्यू रिसीव हो रही है बिजनेस की वो कितनी है सर? वो चालीस लाख है, सिंपल, वो आपकी चालीस लाख है। तो उसने क्या बोला अग्रवाल स्वीट्स ने कि आप ना मुझे पचास साठ लाख रुपए, साठ लाख रुपए पे कर दो। हमने कहा हे पागल हो रही है, वैसे ही तेरे अग्रवाल स्वीट हर गली में खुला हुआ, हम क्यों देते तेरे को पैसे हैं, ठीक, हम तो छबरवाल को देंगे, अग्रवाल को क्यों देंगे, छबरवाल को छूता भी नहीं है वैसे, ठीक है। तो यहां पे जो वैल्यू आपको बिजनेस की मिल रही है वो चालीस लाख है। तो आपने क्या किया, आपने ऑफर रखा, you offered him to pay, आपने उसको ऑफर रखा कि भाई मैं तेरे को चालीस लाख ही दूंगा, जो बिजनेस की वैल्यू है मैं तेरे को उतनी ही वैल्यू पे करूंगा। तो यहां पे डियर जब आप इसका बिजनेस परचेज करोगे, जब आप अग्रवाल स्वीट्स का बिजनेस परचेज करोगे तो डियर आपके बिजनेस में ना, आपके बिजनेस में कुछ एसेट्स भी आएंगी और कुछ लायबिलिटीज भी आएंगी। और जब आपके बिजनेस में एसेट्स और लायबिलिटी आती हैं तो उसको बिजनेस में रिकॉर्ड किया जाता है और उसके बदले कुछ पेमेंट की जाती है। तो यहां पे जो पेमेंट डिसाइड हुई वो आपकी चालीस लाख है। डियर ये जो पेमेंट डिसाइड होती है ना, जो पेमेंट जो डिसाइड होती है, पेमेंट जो डिसाइड होती है, इस डिसाइडेड पेमेंट को पीसी बोलते हैं। सर पीसी का मतलब प्रियंका चोपड़ा, लल्लू लाल। यहां पे पीसी का मतलब प्रियंका चोपड़ा नहीं होता, यहां पे पीसी का मतलब है परचेज कंसिडरेशन। परचेज कंसिडरेशन, जो पेमेंट आप उसको करोगे उस पेमेंट को क्या बोलते हैं? Purchase consideration. सर क्या ये पेमेंट इससे ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है? दोनों हो सकती है डियर। आपकी पेमेंट ज्यादा डिसाइड हो जाए तो इसका मतलब उसके बिजनेस के पास कुछ ऐसा खास है जो आपको चाहिए चाहिए। अगर कम डिसाइड हो तो इसका मतलब दुकान में कॉकरोच घूम रहे हैं। आप बात को समझो ना, चालीस लाख की वैल्यू मिल रही है आपको एसेट्स, लेकिन वो एसेट्स कैसी हैं, खराब है, क्या है पता नहीं, मशीनें उसकी सही भी हैं, काम कर रही हैं, कढ़ाई बर्तन सब सही है कि नहीं। तो डिपेंड करता है पेमेंट कितनी डिसाइड हो रही है, वैल्यू ऑफ द बिजनेस से ज्यादा या वैल्यू ऑफ द बिजनेस से कम। अगर कम पेमेंट डिसाइड हो तो फायदा होगा, उतनी ही पेमेंट डिसाइड हो तो ना तो फायदा होगा ना नुकसान होगा, जो कि इस केस में हो रहा है। ठीक, तो यहां पे डियर आपने उतनी ही पेमेंट उसको पे करने का फैसला कर लिया। तो अब बात आती है बीकानेर वाला की। ये तो था अग्रवाल स्वीट। सर इसमें हमने क्या किया? कुछ नहीं किया डियर, जितना पेमेंट डिसाइड हुआ था उतना ही कर दिया, क्योंकि इसके पास कुछ खास नहीं है।
लेकिन अब हम चलते हैं बीकानेर वाला पे। सर आपने मिठाई नहीं खिलाई, तुम खिलाओगे ना, अग्रवाल स्वीट तुम्हारे गली में है। हाँ, अब आते हैं बीकानेर वाला पे। सर आप बीकानेर वाले खिलाओगे? बिल्कुल। बीकानेर वाला का आप बिजनेस खरीदने गए, उसकी फ्रेंचाइजी आप लेने गए, ठीक है, आपने इसको ऑफर किया, लेकिन ऑफर से पहले देखते हैं इसके पास एसेट्स कौन कौन सी हैं। मान लेते हैं आपने, आप जब इसका बिजनेस खरीदने गए तो इसके पास जो एसेट्स थी वो ढाई करोड़ रुपए की एसेट्स थी, 2.5 करोड़ करोड़, ठीक है, 2.5 करोड़। और इसके पास जो लायबिलिटीज थी, इसके पास जो आपकी लायबिलिटीज थी वो लायबिलिटीज थी इसके पास मान लेते हैं 2 करोड़ रुपए की, ठीक है, 2 करोड़ की, नहीं ये 2 करोड़ ज्यादा हो गया, 2 करोड़ ज्यादा हो गया। मान लेते हैं इसके पास आपकी 50 लाख रुपीस की लायबिलिटीज हैं, 50 लाख रुपीस। तो आपको जो वैल्यू मिल रही है बिजनेस की, वैल्यू ऑफ द बिजनेस, वो वैल्यू ऑफ द बिजनेस है आपकी, आपकी 2 करोड़, 2 करोड़। पता है बीकानेर वाला ने आपसे कितनी पेमेंट मांगी? बीकानेर वाला, बीकानेर वाला डिमांडेड, उसने आपसे डिमांड करे 3 करोड़ रुपए, 3 करोड़। हो सर, हो पाप हो गया, पाप हो, हो पाप हो गया सर, उसकी वैल्यू तो 2 करोड़ की है बिजनेस की, हम 3 करोड़ क्यों दें? हाँ हाँ नहीं तो देने पड़ेंगे, देने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि बीकानेर वाला एक ब्रांड है, उसके पास कस्टमर्स की भरमार है, उसकी मार्केट में goodwill है। डियर, यहां पे जो आप, जो आप एक्सेस पेमेंट उसको करोगे, यहां पे जो एक्सेस पेमेंट उसको करनी पड़ रही है 1 करोड़ रुपए की, आप देखो ना वैल्यू कितनी मिल रही है आपको बिजनेस की, 2 करोड़, और आप पेमेंट कितनी कर, करो, करोगे, करनी पड़ेगी आपकी 3 करोड़। तो 1 करोड़ रुपए जो एक्सेस पेमेंट आपने करी, यही आपकी goodwill है जो बिजनेस में रिकॉर्ड की जाएगी, बिजनेस में रिकॉर्ड की जाएगी as an asset debit side में, और बैलेंस शीट में ही आएगी इंटेंजिबल एसेट्स के तौर पे। यही है आपकी goodwill जो आप पेमेंट करके रिकॉर्ड करते हो। सर इसको कैसे रिकॉर्ड करते हैं डियर, वो हम सीखेंगे goodwill के एंड वाले सेशन में, ठीक है। अभी हम कैलकुलेशन सीखते हैं ट्रीटमेंट ऑफ goodwill, जो इस चैप्टर का क्रक्स है, वैल्यूएशन ऑफ goodwill, यानी कि कितने मेथड्स हैं और कौन-कौन से मेथड से goodwill कैलकुलेट हो सकती है, ठीक है। इस एग्जाम्पल को नोट करना चाहो तो आप कर सकते हो, otherwise there is no need, क्योंकि मैं आगे इसको दोबारा बताऊंगा, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं वापस, अभी हम चलते हैं वापस, वीडियो पॉज करके नोट कर सकते हो तो कर लो, अदरवाइज हम चलते हैं वापस, ठीक है। तो वापस चलते हैं आपके goodwill वाले चैप्टर पे, ट्रीटमेंट पे। ऑल राइट डियर, अब यहां हम सीखेंगे मेथड्स ऑफ आपके valuation, methods of valuation of goodwill.
मेथड्स। बेसिकली आपके जो सिलेबस है उसमें टोटल तीन मेथड्स कवर्ड है। जो पहला मेथड है वो है आपका average profit method, average profit method. दूसरा मेथड है आपका super profit, super profit method, super profit method. जो तीसरा मेथड है वो है आपका capitalisation method, capitalisation method, capitalisation method. ठीक है, तो यहां पे जो एवरेज प्रॉफिट है इसके अंदर भी आपके दो मेथड्स हैं, एक है आपका सिंपल एवरेज और दूसरा आपका वेटेड एवरेज। सुपर प्रॉफिट में डियर कुछ नहीं है, सुपर प्रॉफिट खुद में एक मेथड है, अपने आप से एक मेथड है। कैपिटलाइजेशन के अंदर भी दो मेथड्स हैं, पहला capitalisation of average profits, average profits, और दूसरा आपका capitalisation of super profits, capitalisation of super profits. आज के सेशन में जो हम सीखने वाले हैं वो है आपका capitalisation of average profit, capitalisation of average profit. ठीक है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हेडिंग डाल लेते हैं एवरेज प्रॉफिट मेथड और उसके अंदर भी आपका सिंपल एवरेज, इसको लिख लो वीडियो पॉज करके। तो पहला हेडिंग डाल लो average profit method, average profit method. पहला मेथड आपका average profit method, average profit method. देखो एवरेज प्रॉफिट मेथड क्या होता है, एवरेज प्रॉफिट से goodwill कैसे निकलती है। एवरेज प्रॉफिट से goodwill निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो है आपका goodwill is equal to, goodwill is equal to normal average profit, normal average profit into में number of years purchase, into में नंबर ऑफ ईयर्स परचेज। अब यहां पे एवरेज क्यों लिया जा रहा है और नंबर ऑफ ईयर्स परचेज क्यों लिया जा रहा है, मैं वो भी आपको बताऊंगा। एक एक चीज का मीनिंग और उसका जो डिस्कशन है, उसका जो रीजन है वो समझेंगे आपके <coughs> क्लास के अंदर, क्योंकि एग्जाम में एक एक मार्क्स में ना क्वेश्चन पूछ लेता है वो। हालांकि थ्योरी बहुत रेयर केस में आती है, बट अगर वो पूछ भी ले तो आपको सारी चीजें पता होनी चाहिए, क्योंकि आपको सीयूईटी का एग्जाम भी देना है आपके ट्वेल्थ के बाद। ठीक है, सीयूईटी जानते हो ना, नहीं जानते कोई बात नहीं, उस पर भी आपको वीडियो मिलेगा। नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट इनटू में नंबर ऑफ ईयर्स परचेज। अब पहले समझते हैं नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट क्या होता है। यहां पे नॉर्मल वर्ड को हम बाद में देखेंगे, पहले हम समझते हैं एवरेज प्रॉफिट क्या होता है। ठीक है, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल मान लेते हैं आपके पास एक कंपनी है, ठीक है, चुन्नू या एक फर्म है, Chunnu and sons, Chunnu and sons. Chunnu and sons का आपको प्रॉफिट दे रखा है, चुन्नू एंड सन्स के आपको प्रॉफिट दे रखे हैं, ये पांच साल के प्रॉफिट्स आपको दे रखे हैं, ईयर आपको दे रखे हैं वन टू थ्री फोर फाइव, पांच साल के प्रॉफिट्स आपको गिवन है। और पहले साल का प्रॉफिट है आपका, मान लेते हैं एक छोटा सा एग्जांपल मैंने लिया है आपके लिए, ठीक है, मान लो पांच लाख का प्रॉफिट है पहले साल का, फिर आपका चार लाख का प्रॉफिट है, पांच लाख चार लाख, उसके बाद आपका चार लाख बीस हजार, तीन लाख नब्बे हजार और उसके बाद है आपका दो लाख चालीस हजार का प्रॉफिट। ये आपको पांच साल के प्रॉफिट्स गिवन है, ठीक है, पांच साल के प्रॉफिट्स आपको गिवन है। आपको क्या करना होता है, यहां पे इन पांचों साल का एवरेज निकालना है। मतलब क्वेश्चन में आपसे वो पूछेगा, मैं जैसे क्वेश्चन लिख देता हूं यहां पे, क्वेश्चन में आपसे क्या पूछेगा, क्वेश्चन में वो आपसे पूछेगा calculate goodwill, goodwill on the basis of two years purchase of average profit of last five years. तो क्वेश्चन आपसे क्या बोलेगा कि आपको टू इयर्स परचेज से goodwill निकालनी है एवरेज लेते हुए पांच साल का। सर ये टू इयर्स क्या है और ये फाइव इयर्स क्या है, बताता हूं डियर। सबसे पहले समझते हैं नंबर ऑफ इयर्स परचेज क्या होता है। देखो एवरेज आप ऑलरेडी जानते हैं एवरेज कैसे निकलता है। एवरेज निकालने के लिए मैं टोटल कर दूंगा पिछले पांच साल का प्रॉफिट। तो एक बार इन सबका टोटल कर देते हैं, पांच चार नौ चार तेरह और तीन आपका सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह लाख और उन्नीस लाख, उन्नीस लाख उन्नीस लाख कितना हो गया, नौ चार तेरह और दो पंद्रह, उन्नीस लाख पचास हजार। डियर पांच साल का टोटल प्रॉफिट आ रहा है उन्नीस लाख पचास हजार। यहां पे अगर मैं इसका एवरेज निकालूं, एवरेज, तो डियर एवरेज निकालने के लिए, एवरेज प्रॉफिट निकालने के लिए इस पांच साल के प्रॉफिट को मैं डिवाइड कर दूंगा आपके फाइव से। पांच साल का प्रॉफिट है, आप मीन निकालो अगर आपने स्टैटिस्टिक्स में मीन कैसे निकलता है, total divide by number of आपकी फ्रीक्वेंसी। तो यहां पे नंबर ऑफ ईयर्स से मैं इसको डिवाइड कर दूंगा, मेरे पास एवरेज आ जाएगा कितना, ये हो जाएगा आपका फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, तीन लाख नब्बे हजार। तो आपने एवरेज निकाल दिया पिछले पांच साल का तीन लाख नब्बे। अब इसको मल्टीप्लाई करना है नंबर ऑफ ईयर्स परचेज से, जो कि क्वेश्चन में गिवन है टू। ये क्या होता है अभी मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पे goodwill कैसे निकलेगी, goodwill Goodwill is equal to 3,90,000 जो आपने एवरेज निकाला पिछले 5 साल का, उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा 2 इयर्स परचेज से, 2 इयर्स परचेज से, तो मेरे पास निकल आएगी आपकी goodwill. ये हो जाएगा तीन दूनी छह लाख और, अ, एक लाख अस्सी, सेवन लाख एटी थाउजेंड। ये आ गई आपकी फर्म की goodwill. Goodwill तो आ गई, but the question is again, ये नंबर ऑफ इयर्स परचेज क्या होता है? ये नंबर ऑफ इयर्स परचेज क्या होता है? बहुत सारे बच्चे रट लेते हैं कि ये नंबर ऑफ इयर्स परचेज क्या होता है। डियर, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि अब मैं आपको बताऊंगा नंबर ऑफ इयर्स परचेज क्या होता है। देखो, एक काम करेंगे, इसको लिख लो, फिर मैं आपको बताता हूं नंबर ऑफ ईयर्स परचेज क्या होता है। वीडियो पॉज करो, उसको लिखो, फिर मैं आपको नंबर ऑफ ईयर्स परचेज बताता हूं क्या होता है। Please note it down. Done, लिख लिया आपने? हाँ सर, लिख लिया। अब यहां पे हेडिंग डाल लो number of years purchase, number of years purchase, number of years purchase. देखो होता क्या है कि, अ, फॉर इंस्टेंस मान लेते हैं, मान लेते हैं आपने एक नया बिजनेस स्टार्ट किया, नया बिजनेस। मुझे बताओ नए बिजनेस में जो प्रॉफिट का लेवल होगा वो हाई होगा कि लो होगा? सर ये कैसा क्वेश्चन है? अरे सिंपल सा क्वेश्चन है। आपने एक नया बिजनेस स्टार्ट किया, सारी चीजें नई लगाई, नया आपने एम्प्लॉइज रखे, नया आपने काम किया, सारी इन्वेस्टमेंट्स नया किया, बहुत पैसा खर्च हो गया। अब जो प्रॉफिट की पॉसिबिलिटी है उसका प्रॉफिट का लेवल एक दिन, दो चार दिन, एक महीना, दो महीने, तीन महीने में कितना प्रॉफिट स्टार्ट हो जाएगा? सर कम स्टार्ट होगा, बाद में बढ़ेगा। सर अगर बढ़ गया तो वो किस्मत है तुम्हारी, लेकिन नॉर्मली क्या होता है बिजनेस में, जब नया बिजनेस स्टार्ट होता है तो उसकी प्रॉफिटेबिलिटी कम होती है। तो पूरी प्रोबेबिलिटी है कि नए बिजनेस में जो प्रॉफिट का लेवल हो वो आपका लो लेवल प्रॉफिट हो। लेकिन मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, अगर मुझे नए बिजनेस में ही, नए बिजनेस में आपका ह्यूज प्रॉफिट चाहिए, हाई लेवल का प्रॉफिट चाहिए, तो, तो सर वो तो पॉसिबल नहीं है नए बिजनेस में। ठीक है, नहीं पॉसिबल। अगर मेरे पास कोई पुराना बिजनेस है तो पुराने बिजनेस के प्रॉफिट का लेवल क्या होगा? डियर, पुराने बिजनेस के प्रॉफिट का लेवल ऑलमोस्ट हाई होगा, अनलेस बाकी कंडीशन सही चल रही हो तो। तो इसलिए मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, मैं एक न्यू बिजनेस खरीदूंगा, लेकिन जो पहले से स्टैब्लिश होगा वो एस्टैब्लिश्ड बिजनेस, मतलब मेरे लिए तो वो नया है लेकिन वो पहले से खुला हुआ बिजनेस था, यानी कि उसके पास goodwill थी। अब मुझे बताओ, बिजनेस तो मेरे लिए नया है, मैंने इन्वेस्टमेंट किया, पैसा लगाया, बहुत पैसा लगा दिया, लेकिन पैसा उसको खरीदने में लगाया, बनाने में नहीं। वो बिजनेस ऑलरेडी चल रहा था। तो चलता हुआ बिजनेस अगर मैं खरीदूंगा तो मेरे प्रॉफिट का लेवल क्या हो जाएगा? सर मेरे प्रॉफिट का लेवल ऑलरेडी हाई होगा, हाई होगा ना। बस अब बात को समझना, अब इन दोनों ऊपर वालों को भूल जाओ, जरा इस पे आ जाओ। मैंने नया बिजनेस खरीद लिया जो कि ऑलरेडी एक स्टैब्लिश्ड बिजनेस था, ठीक है, यानी कि इसका जो प्रॉफिट था वो आपका ऊपर जा रहा था, इंक्रीज कर रहा था, यानी कि एक हाई प्रॉफिट मुझे मिल रहा था। अब ये जो हाई प्रॉफिट है अगले कितने साल तक मुझे मिल सकता है, उन ईयर्स को नंबर ऑफ ईयर्स परचेज कहते हैं। नंबर ऑफ ईयर्स परचेज का मतलब बिजनेस को परचेज करने के बाद कितने नंबर ऑफ ईयर्स तक वो प्रॉफिट मैं कमाता रहूंगा जो वो प्रॉफिट पहले कमाया जा रहा था। goodwill कितने सालों तक मेंटेन रहेगी उतने ईयर्स को बोलते हैं नंबर ऑफ ईयर्स परचेज, यानी कि for how many years, for how many years the business, the business will be able, will be able to earn the same level of profits, the same level of profits, the same level of profits, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं आपका नंबर ऑफ ईयर्स परचेज। ठीक है, तो यहां पे लिखेंगे नंबर ऑफ ईयर्स परचेज का मतलब क्या होता है। फिर हम चलते हैं एवरेज का मतलब पे, यानी कि आपने एवरेज प्रॉफिट ही क्यों लिया। मैंने यहां पे एक एग्जांपल लिया था, मैंने, मैं पहले साल का प्रॉफिट भी ले सकता था, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा भी ले सकता था, लेकिन मैंने सबका एवरेज ही क्यों लिया, इसका भी रीजन समझेंगे। पहले लिखो नंबर ऑफ ईयर्स परचेज का मतलब क्या होता है। लिख लिया, डन? हाँ सर लिख लिया, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूं यहां पे हमने एवरेज वर्ड का यूज क्यों किया। ठीक है, average, why do we take average profit. मैं बता रहा हूं कोई भी ऐसा क्वेश्चन बचेगा नहीं जो आपका टीचर आपसे पूछे और आप उसका जवाब ना दे पाओ इस चैप्टर के अंदर, इस चैप्टर क्या किसी भी चैप्टर के अंदर, अगर आप डिटेल में स्टडीज कर रहे हो तो। ठीक है, अब एक छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं कि हमने एवरेज क्यों लिया। देखो हो क्या रहा है कि goodwill तभी डेवलप हो रही है, रिकॉर्ड तभी हो रही है जब आप उसको खरीद रहे हो, तो इसका मतलब आप पुराना बिजनेस खरीद रहे हो। तो बात को समझना, बात को समझना।
goodwill निकालने का जो पर्पस है, goodwill की कैलकुलेशन का जो पर्पस है वो क्या है? वो ये है कि आपको अपने फ्यूचर का एस्टिमेट लगाना है कि फ्यूचर में कितने टाइम तक आपका बिजनेस चलेगा, कितने टाइम तक आप प्रॉफिट कमा के दोगे। लिखा था ना नंबर ऑफ ईयर्स परचेस, तो कितने साल तक प्रॉफिट कमाया जा सकता है, ठीक। तो यहां पे क्या हो रहा है डियर, यहां पे आपकी कैलकुलेशन का पर्पस है फ्यूचर के प्रॉफिट का एस्टिमेशन, फ्यूचर प्रॉफिट एस्टिमेशन, कि फ्यूचर में आप कितना प्रॉफिट कमा पाओगे। अब बात को समझना, देखो मान लेते हैं ये आपका साल है 2000, मान लेते हैं, अ, 21, फिर आ गए आप 2022 पे, फिर 2023 पे, फिर 24 पे, फिर 25 पे, फिर 26 पे। आपने क्या किया, 25 में बिजनेस परचेज किया, परचेज्ड बिजनेस, 25 में बिजनेस परचेज किया। अब यहां जो आपके प्रॉफिट थे, यहां स्टार्टिंग में आपको लॉस हो गया था, फिर आपको प्रॉफिट हुआ, ठीक है, कुछ प्रॉफिट बढ़ गया, फिर प्रॉफिट बढ़ा, फिर बढ़ा, फिर बढ़ा, और यहां पे आके आपने क्या किया, बिजनेस को परचेज कर लिया, बिजनेस को परचेज कर लिया, ठीक। अब अगर मैं सिर्फ इसी साल के प्रॉफिट को कंसीडर कर लूं, अगर मैं सिर्फ 2025 के प्रॉफिट को कंसीडर कर लूं, तो पता है क्या होगा, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, क्योंकि मुझे फ्यूचर का एस्टिमेट लगाना है और फ्यूचर का एस्टिमेट एक साल से नहीं लगाया जा सकता। We can not estimate future by taking 1 year profit. इसीलिए मैं क्या कर रहा हूं, पिछले बहुत सारे साल का एवरेज ले रहा हूं ताकि एक ट्रेंड डेवलप हो सके, ठीक है। फ्यूचर का एस्टिमेट ट्रेंड से लगाया जाता है, तुक्के से नहीं। फ्यूचर का एस्टिमेट किससे लगाया जाता है, ट्रेंड से। Estimate, estimate is, estimate is done, sorry, estimate is taken from trend, ठीक है। और ट्रेंड कैसे आता है, आपके एवरेज से। ट्रेंड कैसे आता है, आपके एवरेज से। जब आप एवरेज लेते हो तो ट्रेंड निकल के आता है, ठीक है, कि कितना प्रॉफिट कितने उससे इंक्रीज हो रहा था रैपिड ग्रोथ से, या फिर वो फॉल कर रहा था, तो डिपेंड करेगा आपका बिजनेस कहां जा रहा है, उसके लिए आपको वो ट्रेंड लेना पड़ेगा जो ट्रेंड आप फॉलो कर रहे थे प्रॉफिट के अंदर। तो ये रीजन था आपके एवरेज लेने का कि हम फ्यूचर का ट्रेंड देखते हैं और फिर फ्यूचर को एस्टिमेट, सॉरी पास्ट का ट्रेंड देखते हैं और फिर फ्यूचर को एस्टिमेट करते हैं। तो ये था रीजन आपके एवरेज लेने का, ठीक है। इसको एक बार लिख लो, फिर हम चलते हैं आगे।
ऑल राइट डियर, अब हम चलते हैं आपके आगे। देखो एवरेज प्रॉफिट मेथड में मैंने आपको बताया था कि goodwill निकालने का जो तरीका है, जो फॉर्मूला है, that is normal average profit into में number of years purchase. Normal average profit into में नंबर ऑफ ईयर्स परचेज। तो यहां पे आपने ये सीख लिया कि नंबर ऑफ ईयर्स परचेज क्या होता है। यहां पे आपने ये भी सीख लिया कि एवरेज प्रॉफिट क्या होता है, लेकिन मैंने आपको अभी तक ये नॉर्मल वर्ड का मतलब नहीं बताया। ठीक है, नॉर्मल वर्ड का मतलब, इस नॉर्मल वर्ड को सीखते हैं हम एक छोटे से एग्जाम्पल से। ठीक है, छोटे से एग्जाम्पल से, छोटे से एग्जाम्पल से। सर कौन सा एग्जाम्पल? एक काम करते हैं ना, एग्जाम्पल को यहीं पे मैं मॉडिफाई कर देता हूं, यहीं पे इस एग्जाम्पल को मैं मॉडिफाई कर देता हूं, ठीक है, ताकि आपका टाइम बच जाए, ताकि आपका टाइम बच जाए। आपको क्या करना है, उसको दोबारा लिखना पड़ेगा, लेकिन कोई बात नहीं। ठीक है, मैं यहां से इसको हटा देता हूं, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट मैं हटा देता हूं, इसकी जरूरत नहीं है और इसकी भी जरूरत नहीं है। क्वेश्चन आपका सेम रहेगा, calculate goodwill, calculate goodwill as sorry on the basis of 2 years purchase of average profit of last 5 years. अब यहां पे बस एक चीज चेंज हो रही है, वो क्या बताता हूं, बताता हूं। मान लेते हैं, मान लेते हैं जो पहला साल था ना, मतलब जो पिछला साल था, पिछले साल आपको जो प्रॉफिट हुआ था वो प्रॉफिट हुआ था आपको 5 लाख रुपए का, और इस साल ना, इस साल आग लग गई, लॉस बाय फायर। आग लगने की वजह से आपको नुकसान हो गया दो, आपका 1 लाख रुपए का, जिसकी वजह से आपका जो प्रॉफिट आ रहा था वो था 4 लाख रुपए का। और दूसरे साल में आपका कुछ नहीं हुआ, तो दूसरे साल में आपका प्रॉफिट सेम था 4 लाख रुपए का। और तीसरे साल का जो प्रॉफिट था, तीसरे साल में क्या हुआ, कुछ अलग से आपको ना इनकम मिल गई। मान लेते हैं एक एबनॉर्मल इनकम, उसको नाम दे देते हैं, एबनॉर्मल इनकम आपकी हो गई थी, कुछ अजीब से आपको पर्स पड़ा हुआ मिल गया, ठीक है, आपकी इनकम हो गई एबनॉर्मल आपकी 2 लाख रुपए की, ठीक है, 2 लाख रुपए की आपको इनकम हो गई, तो आपका प्रॉफिट बढ़ के हो गया आपका 6,20,000, ठीक है, 6,20,000, 6,20,000। चौथे साल में आपका प्रॉफिट सेम था, कुछ नहीं, 3,90,000।
और पांचवें साल में क्या हुआ, पांचवें साल में ना वो एक कुछ अर्थक्वेक आ गया था, लॉस बाय अर्थक्वेक, भूचाल आने की वजह से, आपके अर्थक्वेक आने की वजह से आपको लॉस हो गया। कितने रुपए का, मान लेते हैं आपको जो लॉस हुआ है वो आपका 4 लाख रुपए का हुआ है, ठीक है, 4 लाख रुपए का। तो 4 लाख के लॉस की वजह से आपको लॉस हो गया 1,60,000 का। सर ये लॉस कैसे आया बताता हूं। पहले प्रॉफिट था 240 का, लेकिन उसके बाद लॉस और हो गया तो 4 लाख का लॉस हुआ, तो अब प्रॉफिट लॉस में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। ये आपके एक्चुअल प्रॉफिट लॉस हैं जो आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिए हुए हैं, एक्चुअल प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। होगा क्या कि आपको क्वेश्चन में ये वाले प्रॉफिट्स अब वो नहीं देगा, ठीक है। ये अज्यूम कर लो कि ये वाले प्रॉफिट्स नॉट गिवन है, नॉट गिवन, ठीक है, नॉट गिवन। लेकिन डियर आपको क्या करना होता है, आपको क्या करना होता है, आपको यही प्रॉफिट्स निकालने होते हैं, इसलिए इसको बोला गया है नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट। तो यहां पे नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट निकालने के लिए आपको कुछ नहीं करना होता, जो भी आपको, जो भी आपको प्रॉफिट गिवन होता है उस प्रॉफिट में आपको कोई भी एबनॉर्मल लॉस अगर आपको दिया है वो आपको ऐड कर देना होता है। अगर आपको कोई भी एबनॉर्मल इनकम दी होती है, सर ये एबनॉर्मल लॉस एबनॉर्मल इनकम क्या होती है? ये वो लॉस और इनकम होती है जो नॉर्मली आप नहीं कमाते। अरे goodwill का मतलब होता है वो प्रॉफिट्स जो आप फ्यूचर में लगातार कमा पाओ, लगातार कमा पाओ। पर्स पड़ा मिल गया आपको तो क्या रोज मिलेगा, हर साल मिलेगा, उसी जगह मिलेगा और उसी सोमवार को मिलेगा? नहीं लल्लू लाल, यहां पे नॉर्मल इनकम का मतलब है, नॉर्मल प्रॉफिट का मतलब है वो प्रॉफिट जो आप बार बार कमा सकते हो। एबनॉर्मल इनकम हुई है तो उसको हटाओ, वो आप बार बार नहीं कमा सकते। एबनॉर्मल लॉस हुआ है तो लॉस बार बार नहीं होगा, उसको वापस जोड़ दो प्रॉफिट में, क्योंकि वो प्रॉफिट आप कमाओगे, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारे आइटम हैं जो आप ऐड और लेस करते हो, वो क्या होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा इस क्वेश्चन के बाद, ठीक है। हम समझेंगे उसको नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि सेशन आज का लंबा हो जाएगा अदरवाइज। और इसको करते हैं क्वेश्चन को वापस, ठीक है। तो यहां पे आप देख पा रहे हो जो प्रॉफिट है पहले साल का वो आपका 4 लाख है, बट आपका जो नॉर्मल प्रॉफिट है, अगर 4 लाख के प्रॉफिट में मैं वापस लॉस बाय फायर जो कि एक एबनॉर्मल लॉस है उसको जोड़ दूंगा तो मैं कहां पहुंच जाऊंगा, आपके नॉर्मल प्रॉफिट पे। अब ये वाले जो प्रॉफिट्स कहलाएंगे ये आपके नॉर्मल प्रॉफिट्स हैं, ठीक है। नॉर्मल प्रॉफिट्स हमें यही कैलकुलेट करने होते हैं। ये कैसे कैलकुलेट होते हैं वो मैं एग्जांपल आपको बताऊंगा नेक्स्ट सेशन में, बट अभी के लिए हम डायरेक्टली ये वाले प्रॉफिट ले लेते हैं। तो आपको समझ में आ गया कि 4 लाख का प्रॉफिट दिया हुआ है और लॉस बाय फायर दिया है 1 लाख का, तो आपका 4 और 1 5 लाख का प्रॉफिट हो जाएगा। फिर आपका 4 लाख का प्रॉफिट है ही, इसमें कुछ नहीं है। अब एबनॉर्मल इनकम आपको गिवन है तो 6,20,000 के प्रॉफिट में से अगर मैं एबनॉर्मल इनकम माइनस कर दूंगा तो मेरे पास 4,20,000 का नॉर्मल प्रॉफिट आ जाएगा। ठीक है, तो हमें यही प्रॉफिट लेना है और 3,90,000 में कुछ नहीं है। और सेम लॉस बाय अर्थक्वेक आपका यहां पे 1.60 के लॉस में ऐड करेंगे। अब ये 240 कैसा आ रहा है, बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है। डियर बात को समझो, देखो ये एक लॉस है, माइनस वाला आइटम है 1,60,000, इसमें अगर आप 4 लाख प्लस करोगे जो कि लॉस बाय आपका अर्थक्वेक है, तो प्लस वाला आइटम हो जाएगा 240 का प्रॉफिट। ठीक है, ये 240 का प्रॉफिट है। तो यहां पे आपने क्या किया, टोटल प्रॉफिट निकाल लिया 1950 और फिर से उसका एवरेज निकाल लिया और आंसर आपका सेम आएगा। आंसर जो आएगा वो आपका सेम आएगा। Goodwill is equal to average profit, average कैसे आएगा, 19,50,000 डिवाइडेड बाय 5 इंटू में नंबर ऑफ ईयर्स परचेज, तो ये फिर से 3,90,000 इंटू में 2, तो आंसर आएगा आपका कितना आएगा, 7,80,000। सर अगर हमने ये वाले प्रॉफिट ले लिए तो क्या होगा? होगा कुछ नहीं, बस आंसर गलत आएगा और क्या होगा। वो नॉर्मल प्रॉफिट नहीं है डियर, आपको ये वाले प्रॉफिट्स नहीं लेने। ठीक है, do not take these profits for calculation, do not consider it, आपको कंसिडर करना है नॉर्मल प्रॉफिट्स। ठीक है, एक बार इसको नोट कर लो, फिर हम चलते हैं आगे। अब आगे मैं आपको क्या बताने वाला हूं, कौन से आइटम एबनॉर्मल लॉस में ऐड हो सकते हैं और एबनॉर्मल इनकम कौन सी हो सकती है, और इसके अलावा प्रॉफिट में क्या ऐड और लेस होता है वो मैं आपको लिखवाने वाला हूं अभी। ठीक है, तो प्लीज इसको एक बार नोट डाउन करेंगे। हाँ जी डियर, आपने इसको लिख लिया होगा। अब एक काम करते हैं, सीखते हैं आपका नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट क्या होता है। नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट को एक बार ध्यान रखना, इसको एक नाम और से भी बुलाते हैं। यहां पर मैंने लिखा था ना normal average profit. Normal average profit का एक नाम और होता है, उसका नाम होता है आपका फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट्स। नीचे लिखा होगा आपने, आ, मतलब मैं लिखवाऊंगा नीचे आपको, उसको बोलते हैं फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट्स। जो प्रॉफिट आप फ्यूचर में मेंटेन कर सकते हो, कमा सकते हो, उसको बोलते हैं आपका फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट या फिर नॉर्मल प्रॉफिट। ठीक है, तो कैसे कैलकुलेट होता है, कैलकुलेशन को एक बार लिख लो। जो आइटम्स आपके प्रॉफिट में ऐड होते हैं वो है आपके ये, और जो लेस होते हैं वो है आपके ये। ठीक है, नेक्स्ट सेशन में हम सीखेंगे कि ये क्यों ऐड हो रहे हैं और क्यों लेस हो रहे हैं, और कैलकुलेशन करेंगे क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस, और फिर हम करेंगे अपना अगला मेथड। ठीक है, यानी कि इसी मेथड के अंदर आपका दूसरा method weighted average profit method, ये सिंपल एवरेज था, और इसके बाद हम करेंगे आपका वेटेड एवरेज प्रॉफिट मेथड। ठीक है, तो इसको एक बार नोट डाउन कर लो, फिर हम चलेंगे सेशन को वाइंड अप करने और फिर हम मिलेंगे आपसे अगले सेशन में। Please note it down. All right dear, तो यहां पे मैं सेशन को वाइंड अप करूंगा। सारे रीजन, सारे कैलकुलेशन सीखेंगे अगले सेशन में। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए take care and bye bye.